नमस्कार मीत्रों, मेरा नाम है शीवम कोटेचा, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, मारूती सुजु की अटिगा का कम्पलेट रिविवू, तो चलो शुड़ू करते हैं मारूती सुजु की अटिगा ब्लेक एडिशन, आपको दो वेनियेट में मिलता है, ZXI and ZXI Plus, स्टार्टिंग प्राइस, 10 लाग 72,900 से लेके, 11 लाग 42,900, एक सोहरूम राज कोट, शेफ्टी फीचर 4 airbag, ABS with EBD, Speed Sensing Door Lock, Impact Sensing Door Unlock, ISO Fixed Child Sheet Mounting, तो चलो, पहले फ्रांस से शरुवाद करते हैं क्रोम ग्रील, क्रोम में मारूती सुजु की का लोबो Automatic Projector, Halogen Head Lamp, यह आपका Low Beam, और यह आपका High Beam, Halogen Fog Lamp, Wiper, Antina, Roof पे Design तो चलो, साइड की बात कर लेते हैं तो पहले मैं आपको Dimension बता देता हूँ Length 4.4 mm, Width 1.7 mm, Height 1.6 mm, Wheelbase 2.7 mm 15 इच के टायर आते है, Electrically Existible और Electrically Foldable ORBM ORBM पे Turn Indicator, Chrome Door Handle और Door Handle पे Request Sensor 45 लीटर का पेटोल का टेंक आता है तो चलो, Rear की बात कर लेते हैं Rear Viper, Rear Defogger, Rear Oser, High Mounted Stop Lamp Chrome में Maruti Suzuki का लोबो LED Detail Lamp, Chrome में Attica की Basing Smart Hybrid की Basing, Reveist Parking Sensor तो चलो, बुट खोल के देख लेते हैं इतना आपको बुट स्पेस मिलता है आपकी दो बड़ी बेग और एक छोटी बेग आराम से आ जाएंगी और यहां नीचे भी आपको फ्रिक जगा मिलती है शामान रखने के लिए और आप रियर सीट को फोल्ड भी कर सकते हैं तो चलो, रियर पेसिंजर साइट डॉर खोल के देख लेते हैं पावर विंडो स्वीच, क्रोम डॉर हैंडल्स, बोटर होल्डर इसमें आपको टोटल फॉर स्पीकर एंड टू ट्वीटर मिलते हैं रियर एस इवेंट और आप रियर एस इवेंट की स्पीड यहां से कंट्रोल कर सकते हैं 12 वर चार्जिंग पोर्ट और यहां थोड़ एक जगा मिलती है, आप अपना सामान कुछ रख सकते हैं आप रियर की सीट को आगे पीछे भी कर सकते हैं और रिकलाइन भी कर सकते हैं रियर आम रेस्ट तो चलो थर्ड रो सीट में चलते हैं आप थर्ड रो की सीट भी रिकलाइन कर सकते हैं यह लो जन के बिन लेम आपको थर्ड रो सीट में भी 12 वर चार्जिंग पोर्ट मिलता है और थर्ड रो में भी आपको एक वोटर होल्डर मिलता है तो चलो फ्रेंट ड्राइवर डॉर खोल के देखते हैं और फॉर पावर विंडो के कंटोल अब यहां से इलेक्ट्रिकल एक्जेस्ट कर सकते हैं और बीम को क्रोम डॉर हेंडल्स वाटर होल्डर ट्रेक्शन कंटोल ओफ करने के लिए लाइट एक्जेस्टमेंट इंजिन स्टॉप स्टार्ट बटन और ड्राइवर सीट एक्जेस्टेबल आती है यहां स्टेरिंग वील मिलता है लेप्ट एंड साइड में मीडिया कंटोल और यहां नीचे फोन कंटोल और राइट एंड साइड में क्रूस कंटोल फ्रांट एंड रियर वाइपर कंटोल ओटोमेटिक हेडलाइट कंटोल और ऐसा इंस्टूमेन क्लस्टर मिलता है जो दिखाता है कि आपका कौन सा डोर खुला है वो हाइश्पीड अलड टेंप्रेचर किलोमीटर टाइम और कुछ इंफोमेशन मारुतिका स्मार्ट प्रो प्लस जो सपर्ट करता है एंड्रोइड ओटो एपर का प्ले ब्लुटूद यूएश्बी एज़र लाइट स्वीच ओटोमेटिक क्लाइमेट कंटोल 12 वर्ट चार्जिंग पोर्ट इवेश्बी चार्जिंग पोर्ट और आपको दो कूल ग्लास होल्डर मिलते है फाइश्पीर मेनिवल और एक रिवेस गलब बोक्स और यहां आपको सारा हार्ड प्लास्टिक मिलता है रियर वीव मिरर एलोजन केविन लेंप दो मायक कोड ड्राइवर साइट संवाइजर मेनिटी मिरर मिलता है ड्राइवर साइट संवाइजर यहां टिकी टोरर मिलता है एक जिस्टेबल आम रेस एन ब्रेक येशी दो स्मार्ट की आती है लोक बटन एन अनलोक बटन एनजीन 14,062 cc पावर 75 bhp और टोक 136 न्यूटन मीटर तो हमारा ये वीडियो कैसा लगा कोमेट में जरूर बताईए वंदे मातरम